What contribution could you make if we offer you this a job right now, मतलब अगर आपको रीच तुरंत ये जॉब मिल जाती है तो आप क्या कंट्रीब्यूट करोगे। तो यहाँ पे भी सिंपली आपको क्या करना है, अपनी one of the best expertise के बारे में बात करनी है या फिर अपनी स्ट्रेंथ के बारे में बात करनी है, जो कि आप बेसिकली दूसरों से अलग होगी। डेफिनेटली सबकी अपनी अपनी स्ट्रेंथ होती है, तो आप यहाँ पे अपने अंदर बेसिकली आपको इंट्रोस्पेक्शन करना है कि आप किस चीज़ में अच्छे हो, उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। जो भी जो वर्क प्रोफाइल से रिलेटेड चीज़ें हैं उन सब के बारे में आप बता सकते हो। यहाँ पे बता सकते हो कि इन सब चीज़ों से रिलेटेड मेरे को, मैं इन पे वर्क कर सकता हूँ अच्छे से, right. You can, you can explain about that. अब देखो कंट्रीब्यूशन की बात होगी तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में बताओगे और साथ ही साथ अपनी स्ट्रेंथ के बारे में बताओगे कि आपकी क्या स्ट्रेंथ है और उससे ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट होंगे ये बताओगे, what will be your contribution towards the organisation, right. तो यहाँ पे कैसे आप आंसर करोगे, देखो कि I believe that the first step would be to have a good sitting sit down conversation with my boss और seniors to understand what he believes are the priorities that he wants me to look after, ठीक है। मतलब कंट्रीब्यूशन जो भी करोगे उससे पहले जो आपको जॉब तुरंत, यहाँ पे कह रहे हैं राइट नाउ, ठीक है, आपको तुरंत जॉब मिलती है तो आप क्या करोगे, तो आप डायरेक्टली वहाँ पे जॉब नहीं करने लगोगे, पहले आप जाके पहले जो आपके सीनियर्स होंगे उससे मिलोगे, ठीक है, उनसे समझोगे कि भाई आपकी क्या प्रायोरिटीज़ हैं, आपको क्या करना है, राइट, उसके हिसाब से फिर आप आगे मूव करते जाओगे। तो शुरुआत में आप क्या करोगे कि आप सबसे पहले जो आपके सीनियर्स हैं उनसे मिलोगे, उसके बाद अपनी जॉब के बारे में जानोगे कि मेरे को करना क्या क्या है, उसमें से क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है उनको पहले करना है और क्या चीज़ें बाद में भी की जा सकती है, उन सारी चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या क्या काम करना है, राइट। तो इसके बाद फिर आप कॉन्ट्रीब्यूशन के बारे में बता सकते हो, अपनी स्ट्रेंथ के बारे में बता सकते हो, राइट। तो अगर इस तरह से पूछा जाए कि आपको तुरंत जॉब दी जाती है तो आप क्या करेंगे, तो जब आपको तुरंत जॉब दी जाएगी तो उस केस में आप सबसे पहला काम क्या करेंगे, अपने सीनियर्स से पूछेंगे कि भाई मेरे को करना क्या है एक्चुअल में, राइट। क्योंकि आपको अभी तो कुछ पता नहीं कि आपको क्या करना है, लेकिन वहाँ जाके आपको पता चलेगा कि करना क्या है, राइट। तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
और इसके साथ ही साथ friends Delhi high court JJA interview के लिए आप इस बुक को ले सकते हो, जिसमें आपको 100 प्लस क्वेश्चन एंड आंसर्स मिल जाएंगे। करंट एंड जुडिशियल टॉपिक्स को अलग से डिस्कस किया गया है इसमें, ताकि उन टॉपिक्स को जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको आप अच्छे से गो थ्रू कर सको, अच्छे से उससे रिलेटेड आपको आइडिया लग सके। कुछ भी डीपली अगर पूछा जाता है तो आप उसको आंसर कर सको। साथ ही साथ क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में भी इसमें क्वेश्चन आंसर्स आपको क्वेश्चन आयर टाइप के दिए गए हैं, 100 प्लस क्वेश्चन आंसर्स आपको दिए गए हैं जिनको आप कवर कर सकते हो, जो कि नॉर्मली आपसे आपकी पर्सनैलिटी बेस्ड हो, चाहे जो नॉर्मल क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं जैसे tell me about yourself, इस तरह की चीज़ें आपको इसमें कवर हो जाएंगी। जुडिशियल और साथ ही साथ करंट रिलेटेड इश्यूज भी इसमें कवर हैं। साथ ही साथ लोएस्ट कॉस्ट में आपको बुक्स मिल जाएंगे, एडिशनल 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से आप जाके इस बुक को ले सकते हो डिस्काउंटेड रेट पे, राइट दोस्तों।
Now moving to the next one, what worries और concerns do you have about this job. अब आपको इस जॉब को लेकर के क्या वरीज या कंसर्न्स हैं, ठीक है। कंसर्न्स का मतलब यहाँ पे क्या है कि आप कुछ ना कुछ आपके माइंड में होगा कि भाई किस तरह की जॉब होगी और क्या-क्या मेरे को काम करना पड़ेगा, इस तरह की चीज़ें यहाँ पे होंगी, राइट। तो यहाँ पे आपको बेसिकली करना क्या है, यहाँ पर बेसिकली आपको इस तरह के क्वेश्चन तो मिलेंगे ही आपको, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, आपको एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे चीज़ें बतानी है और यहाँ पे कहना है कि मेरे को बहुत ज़्यादा कोई कंसर्न वगैरह नहीं है, बस जो मेरी जॉब होगी मैं उसको सही से करना चाहता हूँ, राइट। बस इतना आप यहाँ पे बोल सकते हो, ठीक है। तो इसका प्रोबेबल आंसर किस तरह से दोगे समझते हैं। I don't have any concern और वरीज अबाउट द जॉब, ठीक है। पहली चीज़ तो आप यही करोगे कि मेरे को कोई बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं, कंसर्न या वरीज होंगी तो आप डेफिनेटली वर्क नहीं कर पाओगे। तो आप ये चीज़ नहीं शो करोगे कि you have lot of worries about this job, right. But I would like to understand more about the monthly targets you would, uh, you would like me to achieve in the role and what support I would be able to offer to support me in achieving them, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली क्या है, आपको ये जरूर जानना पड़ेगा, ये आपको समझना पड़ेगा कि आपको बेसिकली क्या टारगेट्स मिलेंगे, ठीक है। तो वो आप यहाँ पे बता सकते हो कि मेरे को क्या टारगेट्स मिलने वाले हैं, साथ ही साथ जो है मेरे को क्या सपोर्ट मिलेगा जिसके थ्रू मैं उन टारगेट्स को कंप्लीट कर पाऊँ, राइट। तो this is what you can answer about that, right. Okay, तो यहाँ तक समझ में आ गया। वरीज या कंसर्न्स के बारे में अगर बात की जाएगी तो वहाँ पे आपको क्या करना है, आपको ये बहुत ज़्यादा ऐसा शो नहीं करना है कि you have lot of concern about the job, ठीक है। अब you when you enjoy the job you will forget all the concerns, ठीक है। मतलब जब आप जॉब को अपने एंजॉय करने लगोगे तो आपकी कोई वरीज या कंसर्न होगी नहीं जॉब से रिलेटेड, राइट। तो इस तरह से जो है आप इसको आंसर कर सकते हो, राइट। बाकी आपको उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें तो जानने का होगा ही कि भाई मंथली क्या आपको टारगेट्स मिलेंगे, किस तरह से आप उनको अचीव करोगे, ऑर्गेनाइजेशन कैसे आपको सपोर्ट करेगी, ये सारी चीज़ें आपको बेसिकली जानने का बेसिकली कंसर्न होगा, तो वो आप यहाँ पे बता दोगे, राइट। अब देखो नेक्स्ट आता है, do you have any personal goals that you have yet to achieve. अब आपके पर्सनल गोल कौन-कौन से हैं, ठीक है। पर्सनल गोल्स की बात हो रही है यहाँ पे, what are the personal goals, right. तो पर्सनल गोल्स को कैसे आप डिफाइन करोगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बात करनी है जो एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से बेटर, राइट। मतलब आप इस तरह के बताना, आप ये बताओगे कि मैं अपने काम को अच्छे से कंप्लीट करना चाहता हूँ, ये मतलब जॉब से रिलेटेड आपको गोल्स बना बताने हैं, राइट। तो जिससे कि जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो बेसिकली इंटरव्यूअर्स, उनको लगे कि you are a asset for the company, right. Clear है। अब देखो यहाँ पर सिंपली आप, आप पर्सनल गोल में क्या आपको अवॉइड करना है, आपको अवॉइड करना है आपके गोल्स आउटसाइड वर्क, मतलब आउटसाइड वर्क के अलावा जो आपके गोल्स हैं उनके बारे में आप नहीं बताओगे, जैसे wanting to get married, have children, get fit, जिस तरह दिस थिंग्स, राइट राइट। इस तरह की चीज़ें आपको नहीं बतानी कि जो आपके पर्सनल लेवल के गोल्स हैं। पर्सनल गोल यहाँ पे पूछा जरूर जा रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको उसको लिंक करना है अपनी ऑर्गेनाइजेशन से, ठीक है।
आप ऑर्गेनाइजेशन में कैसे जो है उस चीज़ को यूज़ करोगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप पर्सनल गोल में आप ये बता सकते हो कि जैसे मैं एक कोई डिप्लोमा कंप्लीट करना चाहता हूँ या आप मैं टाइपिंग सीखना चाहता हूँ, इस तरह की चीज़ें आप बता सकते हो, ठीक है। मतलब आपने कोई डिसाइड किया कि भाई मेरे को एक कार चलाना सीखना है फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो कार चलाना सीखना है तो ये मेरा एक पर्सनल गोल है कि जैसे मैं फ्री हो जाऊँगा मैं कार चलाना सीखूंगा, तो इस तरह की चीज़ें आप बता सकते हो, राइट, जो मतलब कहीं ना कहीं आपके ऑर्गेनाइजेशन से लिंक करें, राइट। सचिन समझ में आ रही है बात? तो इस चीज़ को आप यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू समझो, यहाँ पे आंसर के थ्रू और अच्छे से समझ पाओगे कि I am always looking to develop myself and move out of my comfort zone, ठीक है। मतलब मैं अपने कंफर्ट जोन से आने हमेशा आना चाहता हूँ और साथ ही साथ जो है अपने आप को डेवलप करना चाहता हूँ, यही मेरा पर्सनल गोल है, right. I think it would be good idea to get a professional qualification, so that would be my next step. मतलब आप प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन करना चाहते हो, कुछ सीखना चाहते हो, इस तरह की चीज़ें आप बताओगे। Hopefully I if I were to work for you, this organization might sponsor me और at least support me in some way, right. तो इस तरह की चीज़ें आप बता सकते हैं यहाँ पे। सचिन कह रहे कोई फॉरेन लैंग्वेज सीखना है, ये बोल सकते हैं। हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं। अगर आप कुछ सीखना चाहते हो, चाहे वो लैंग्वेजेस हों, चाहे कुछ इंस्ट्रूमेंट सीखना चाहते हो, इस तरह की चीज़ें आप बोल सकते हो, क्योंकि उससे क्या दिखेगा कि you are a concern person और आप अपनी एबिलिटीज़ को इन्हेंस करना चाह रहे हो, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आप बताओगे तो दैट विल बी बेनिफिशियल।